Hello guys welcome back Sat Shri Akal साਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ। और दोस्तों सबसे पहली बात तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, क्योंकि आप ही का सपोर्ट है, आप ही का प्यार है। आज फिर यहाँ पर आपके लिए वीडियो बनाने के लिए खड़ा हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट होने वाली है। तो आज मैं आपको royal enfield की एक ऐसी खूबी के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में कोई भी बात नहीं करता। तो बिना टाइम वेस्ट किए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं, लोग royal enfield को शौक़ के लिए यूज़ करते हैं, कई लोग राइडिंग के लिए यूज़ करते हैं, उन्हें राइड करना बहुत पसंद है, लॉन्ग राइड्स तो वो royal enfield यूज़ करते हैं। कई लोगों को उसकी मजबूती पसंद है, कई लोगों को उसकी साउंड पसंद है, तो इसलिए वो royal enfield यूज़ करते हैं। बट दोस्तों आज मैं royal enfield का एक ऐसा पॉइंट लेके आया हूँ आपके सामने कि आप खुद हैरान हो जाएंगे, क्योंकि लोग भी बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने उबर ईट्स की टी शर्ट पहनी हुई है, बाइक पे बैग लगा हुआ है। तो दोस्तों मैं पिछले तीन चार महीने से कर रहा हूँ food delivery का काम, वो भी पार्ट टाइम नहीं। दोस्तों ये मत समझना कि मैं पार्ट टाइम कर रहा हूँ, मैं फुल टाइम कर रहा हूँ। तो दिल्ली में सीलिंग वीलिंग बहुत चल रही थी, तो अभी मैंने सोचा था कि मैं वर्कशॉप बनाऊंगा और तब वीडियोस बनानी स्टार्ट करूंगा। बट अभी कुछ प्रॉब्लम की वजह से, वही दिल्ली में सीलिंग की प्रॉब्लम की वजह से वर्कशॉप नहीं बनवा पा, बना पाया। तो वीडियोस तो आप सबका प्यार है, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स के मैसेज भी आते थे और बहुत कॉल्स भी आते थे कि आप कहाँ चले गए, आपकी वीडियोस वाकई में प्रैक्टिकल हैं, अच्छा लगता था देखने के लिए। तो दोस्तों ये काम मैं कर रहा हूँ पिछले तीन चार महीने से। माइलेज मेरी बाइक, कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं मैं आपको बताता हूँ। माइलेज मेरी बाइक 50 से 60 किलोमीटर्स के बीच में दे रही है। जो लोग मेरी जो 70 के एम पी एल वाली जो माइलेज थी, अगर उसको फेक बोलते हैं तो आपके सामने ये सबूत है, क्योंकि एक food delivery में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है माइलेज की। अगर आपकी बाइक माइलेज अच्छी नहीं देगी तो आप नहीं कमा पाओगे। तो 50 टू 60 किलोमीटर्स पर लीटर के बीच में माइलेज है। और साथ ही साथ सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि बाइक खड़कती नहीं है यार। मतलब किसी भी रोड पे ले जाओ, कुछ भी कर लो, कहीं भी चढ़ा लो, मतलब आप देखा ही होगा food delivery बॉयज़ कैसे कोने कोने में निकल के जाते हैं। आ, कोई उसके ऊपर चढ़ा रहा है, फुटपाथ के ऊपर चढ़ा रहा है, तो मजबूरी है, करना पड़ता है, जल्द से जल्द खाना पहुंचाना होता है। तो मतलब बिल्कुल खड़कती नहीं है, किसी की भी तरीके की कोई भी साउंड नहीं है। आज भी मेरी बाइक में तैंतीस हज़ार तैंतीस हज़ार किलोमीटर चल चुकी है दोस्तों। और एक और प्लस पॉइंट आपको बताऊंगा इसका कि लोगों को ये लगता है कि इसकी मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा है, जबकि मैं आपको फैक्ट बताता हूँ, मेरा 1500 से 2000 रुपये लगता है हर सर्विस में, जिसमें कि ब्रेक शू होते हैं, ऑयल चेंज होता है, वॉशिंग होती है, air filter, oil filter, oil, सब कुछ कंप्लीट। 1500 से 2000 के बीच में मेरी जो सर्विस है वो हो जाती है। तो इतना कुछ खास जिस हिसाब से मैं कमाता हूँ तो उस हिसाब से इतना कुछ लोड भी नहीं पड़ता मेरे ऊपर, बहुत ही आराम से निकल जाते हैं मतलब वो पैसे। बहुत सारे लोग मुझे मिलते हैं, टकरते हैं, वो कहते हैं यार हमारे पास भी है लेकिन हम ला नहीं सकते, पेट्रोल बहुत पीती है। और जब मैं उनको बताता हूँ कि ये फैक्ट है, मेरी बाइक इतनी माइलेज दे रही है, वो हैरान हो जाते हैं। कोई मान के राज़ी नहीं है, लेकिन फिर भी वो देखते हैं, हैरान होते हैं कि यार आप काम कर कर कैसे रहे हो, काम कर कैसे रहे हो इस पर। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद यही था कि जैसे लोगों ने royal enfield को एक हवा बना रखा है, अब वो बात नहीं है। royal enfield बहुत ज़्यादा अपग्रेड हो चुकी है, आप इसे एज ए कमर्शियल बाइक तक यूज़ कर सकते हो। और बहुत मज़े बहुत मज़ा आता है मुझे इस काम करने में, क्योंकि राइड करता हूँ, राइड करना तो मेरा पैशन है और ऊपर से उसके पैसे ही मिल रहे हैं, तो इससे बढ़िया और क्या चीज़ हो सकती है। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ वापस, आपको वीडियोस रेगुलर मिला करेंगी, हफ्ते में एक या दो वीडियोस तो पक्का आएंगी। और दोस्तों कंटेंट भी मैंने बहुत ज़्यादा अपग्रेड किया है। पहले मैं खाली बातें करता था, जैसे आपके साथ बोल के आपको समझाता था, अब ऐसा नहीं है। पहले मेरे हाथ में मेरे टूल्स नहीं हुआ करते थे, अब मैंने टूल्स बहुत सारे अरेंज करके परचेज़ किए हैं। तो आपको जो भी है वो एकदम लाइव मिला करेगा, जो बोलूँगा वो आपको करके दिखाऊँगा। तो ये भी एक प्लस पॉइंट होएगा अब मेरे चैनल में। और कोशिश की है ऑडियो और वीडियो क्वालिटी सुधारने की। तो दोस्तों मैं royal enfield ऐसे कमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहा हूँ, और आपको ये देख के कैसा लगा प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ride safe, ride hard, bye bye.